Ayesha's cook book में अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ banofee pie बनाने की रेसिपी। उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट्स लिए हैं। आप अपने पसंद की कोई भी कुकीज़ ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने चार रोल लिए हैं और उनके ऐसे क्रम्स बना लिए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ around four tablespoon melted butter. तो बस यहाँ पर बटर को भी हम अच्छे से बिस्किट्स में मिक्स कर लेंगे और आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरह का टेक्सचर होगा। अगर ज़रूरत पड़े तो आप मज़ीद बटर ऐड कर सकते हैं। बहरहाल अब हम इसको सेट होने के लिए सांचे में रख देंगे। आप कोई भी प्लेन बाउल प्लेट ले सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मोल्ड है जिसमें स्पेशली मैं banofee pie ही बनाती हूँ, या आप किसी भी किस्म के कोई भी pie dessert like strawberry pie, mango pie आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ऑलरेडी ऐसी रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। बहरहाल सेट होने के लिए हम रख देंगे। दूसरी तरफ हम कैरेमल सॉस रेडी करेंगे। फ्राई पैन में मैंने ऐड किया है अराउंड हाफ कप शुगर और उसमें मैंने मैक्सिमम थ्री फोर टेबल स्पून पानी ऐड किया है। बिना चम्मच चलाए हम इतनी देर कुक करेंगे कि शुगर मेल्ट हो जाए। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं शुगर मेल्ट हो गई है। चूल्हे का फ्लेम हमने स्लो रखना है, हाई नहीं करना। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैंने बटर ऐड किया है जो कि था मैक्सिमम फोर टेबल स्पून। बटर को हम मेल्ट करेंगे इसमें। साथ ही अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ क्रीम। आप चाहें तो मलाई ऐड कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, जो कि है एक कप। अगेन अच्छे से मिक्स करेंगे। इतनी देर मिक्स करना है कि तीनों चीज़ें यकजा हो जाएं। तो इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। तो बस ठंडा होने पे इसमें मज़ीद थिकनेस आएगी। अभी ये थोड़ा रनी कंडीशन में है तो इसको रखते हैं हम साइड पे और आते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर मेरे पास टेट्रा पैक क्रीम है जिसको फुल चिल्ड होने के लिए मैंने रख दिया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्यू ड्रॉप्स वनीला एसेंस के और अकॉर्डिंग टेस्ट शुगर ऐड करूँगी अराउंड टू टेबल स्पून और बीट कर लेंगे जब तक कि ये अपनी क्वांटिटी से डबल नहीं बल्कि ट्रिपल हो जाए। वो स्टिफ पीक्स बन जाएंगे। आप देख सकते हैं हमारी क्रीम बीट हो गई है। दूसरी तरफ banofee pie बना रहे हैं। ऑफ कोर्स बनानास चाहिए और उनको स्लाइस कटिंग कर लिया है। आप अपनी पसंद की कोई भी कटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो ब्रेड का हमने मिक्सचर बना के सेट होने के लिए रख दिया था वो सेट हो गया है। अब हम इसके ऊपर लेंगे कटे हुए बनानास की लेयर और जो कैरेमल सॉस हमने रेडी किया था अब हम इसकी लेयर देंगे। इसकी लेयर देने के बाद हम क्रीम की लेयर देंगे। और यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, अगर आप कैरेमल सॉस नहीं बनाना चाह रहे, condensed milk की टॉफ़ी बना के आप वो भी ऐड कर सकते हैं। बेसिकली वही यूज़ होता है, लेकिन ये ज़्यादा इजी प्रोसेस है, इसलिए मैंने सोचा मैं आपसे शेयर करूँ। इसके अलावा banofee ट्राइफल भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ जो कि बहुत ही यम्मी है, बनाना बनता है। ज़रूर बनाएं और मुझे फ़ीडबैक अपना ज़रूर दें।
क्रीम ऐड करने के बाद मज़ीद मैं इसके ऊपर क्रश की हुई चॉकलेट ऐड कर रही हूँ गार्निशिंग के लिए। आप चाहें तो चॉकलेट चिप्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगेन हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में जब तक कि ये फुल चिल्ड हो जाए। मैक्सिमम एक घंटे के लिए या फिर डेढ़ घंटे के लिए। तो जनाब यहाँ पर अराउंड डेढ़ घंटा हो गया है, हमारा डेज़र्ट बहुत अच्छे से रेडी टू गो है। अब आप कटिंग करके सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।